महानता कभी न गिरने में नहीं बल्कि हर बार गिरकर उठ जाने में है। महानता कभी न गिरने में नहीं बल्कि हर बार गिरकर उठ जाने में है। Hello everyone, welcome to channel Hpgk wale। आज एक बार फिर से बाउंस बैक हो गया है और Hpgk MCQ series का Part-13 है। आज डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश की भाषाएं। हर क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन मिलेगी और वीडियो में बहुत मज़ा आएगा, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपका भी फ़ायदा होगा, मेरा भी फ़ायदा होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन के साथ बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की। ग्रियर्सन ने भारतीय भाषाओं का सर्वेक्षण करते समय पहाड़ी भाषा को 3 भागों में बांटा है। उसने हिमाचली पहाड़ी को किस भाग में डाला? यह हमारा क्वेश्चन है। तो इसमें ऑप्शन है, ऑप्शन ए पूर्वी पहाड़ी, ऑप्शन बी मध्य पहाड़ी, ऑप्शन सी पश्चिमी पहाड़ी, ऑप्शन डी उत्तरी पहाड़ी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी पश्चिमी पहाड़ी। आइए बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की। तो पहाड़ी भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई है इसमें हम जानेंगे और जो भी फैक्ट रहेंगे, ये एक्सप्लेनेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। हिमाचल प्रदेश की भाषा को, जो कि यहाँ के 90% लोग बोलते हैं, पश्चिमी पहाड़ी भाषा के रूप में उसे जाना जाता है। पश्चिमी पहाड़ी भाषा उत्तराखंड के जौनसर बावर से लेकर जम्मू कश्मीर के भद्रवाह तक फैली, भद्रवाह तक बोली जाती है। लगभग 30 स्पष्ट बोलियाँ इस क्षेत्र में खोजी गई हैं। यहाँ की बोलियों का वर्गीकरण किया था जॉर्ज ए ग्रियर्सन ने। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है किसने वर्गीकरण किया था पहाड़ी भाषा का, तो किया था जॉर्ज ए ग्रियर्सन ने। और किसमें किया था ये अपनी पुस्तक भारत का भाषिक सर्वेक्षण, उसमें इन्होंने ये वर्गीकरण दिया था। उन्होंने बिलासपुरी और कांगड़ी को पंजाबी भाषा से संबंध किया था, जिसे बाद में पहाड़ी भाषा माना गया। ठीक है, स्टार्टिंग में इन्होंने बिलासपुरी और कांगड़ी को भी पंजाबी भाषा से रिलेट किया था और बाद में क्या हो गया, पहाड़ी भाषा इसको माना गया था। और ये डायरेक्ट क्वेश्चन जो मैंने रेड में यहाँ पे लिखा है, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन मुझे देखने को मिला था। जॉर्ज ए ग्रियर्सन ने पहाड़ी भाषा का जन्म दर्दी और पेशाची से माना है। तो ये लाइन ध्यान में रखना, इस, इसी के ऊपर आगे जब मैं आगे स्लाइड करूँगा तो इसके बाद एक क्वेश्चन इसके ऊपर भी बनेगा। तो क्वेश्चन 2 देख लेते हैं। इससे पहले क्वेश्चन 2 क्या है, बगलानी बोली हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में बोली जाती है? ऑप्शन है, option A Solan Nalagarh, option B Arki Kunihar, option C Dharampur Kumarhatti, option D Baddi और बरोटीवाला। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अर्की कुनिहार। तो देखते हैं, कहानी बहुत सिंपल है। हम बात कर रहे हैं बगलानी की, तो भागल रियासत मतलब कुनिहार और अर्की क्षेत्र में बगलानी बोली प्रचलित है, यानी वहाँ पे ये बोली जाती है। ठीक है, तो इसी तरह से हम यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। हम बगलानी बोली की बात कर रहे हैं तो हम सोलन की बोलियाँ यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। तो देखिए बेसिकली क्या है, सोलन और शिमला में बोली बोली जाती है महासुवी, ये उपभाषा बोली जाती है शिमला और सोलन में। बेसिकली सोलन की बोली आपके पास बगलानी हो गई, दूसरी बगाटी हो गई और तीसरी क्या है हिंडूरी। ये जो तीन बोलियाँ हैं सोलन की है। ठीक है, तो इतना आपने इसमें ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, बरारी बोली हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित है?
ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए चंबा और नूरपुर, ऑप्शन बी उन्ना और Hindur, option C Jubbal Rohru, option D Kumarsain और Kotgarh. Correct answer option C Jubbal Rohru. तो बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की, बहुत सिंपल सी बात है। बरारी जुब्बल के बरार तथा रोहड़ू तहसील में बरारी बोली प्रचलित है। आपको एक लाइन में याद रखना है, ज़्यादा कोई कन्फ्यूज़न नहीं करना है, बिकॉज ज़्यादा सीरियस भी नहीं होना है, बिल्कुल सिंपल तरीके से गप्पों में चीज़ें उड़ानी है। तो शिमला ज़िले की बात की जाए, यहाँ पे बरारी जो थी शिमला ज़िला की बोली है, ठीक है। तो इसलिए हमें एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे शिमला ज़िले की बोलियाँ डिस्कस करनी चाहिए। जैसे क्योंथली है, ये भी क्या है, बोली जाती है शिमला ज़िले में बोली जाती है। कोची बोली जाती है, ये बेसिकली देखोगे आप सतलुज घाटी, रामपुर बुशहर और कुमारसेन और कोटगढ़ के जो क्षेत्र है वहाँ पर बोली जाती है कोची, ठीक है। बरारी मैंने बता दिया आपको, जुब्बल के बरार तथा रोहड़ू तहसील में बरारी बोली बोली जाती है। तो किरण भी एक बोली है, वो बोली जाती है थरोच राज्य के किरण क्षेत्र में किरण बोली प्रचलित है, ठीक है। तो किरण बोली आए तो ये संबंधित है शिमला जिले से। तो नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। हिमाचल प्रदेश कला संस्कृति व भाषा अकादमी की स्थापना कब हुई थी? आपके पास ऑप्शन ए है उन्नीस सौ छियासठ, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ अठासठ, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बहत्तर। करेक्ट आंसर की बात करते हैं, option B is the correct answer 1968। तो एक लाइन में आपको याद रखना है, हिमाचल प्रदेश कला संस्कृति व भाषा अकादमी की स्थापना वर्ष 1968 में की गई थी। अगर आपको किसी पेपर में यहाँ से बनने के चांसेस रह जाते हैं क्वेश्चन बनने के, तो ये क्वेश्चन हो सकता है आपको इसी तरह से डायरेक्ट पूछा जाए। तो नेक्स्ट हम इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, किसके अनुसार पहाड़ी भाषा का जन्म दर्दी और पिशासी से हुआ था, हुआ है। तो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में एक एक्सप्लेनेशन बताई थी, उसमें डिटेल में हमने ग्रिगर, ग्रियर्सन जी की बात की थी, तो वहाँ पे ये लाइन आपने शायद देखी होगी, तो इजीली आप इस क्वेश्चन को इजीली कर पाओगे भी। Option A Bholanath Tiwari, option B है हरदेव बहारी, ऑप्शन सी है J A Grierson, option D है गोविंद चटक। करेक्ट आंसर है option, option C, actually option C G A Grierson, this is the correct answer. तो इसमें देखा जाए तो जॉर्ज ए ग्रियर्सन ने पहाड़ी भाषा का जन्म दर्दी और पैशाची से माना है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स, किस बोली का अपना व्याकरण है? Option A Manchhed, option B Changsa, option C Gaheri, option D Bhoti. Correct answer है ऑप्शन डी भोटी। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, एक लाइन में आपको पता रखना है, भोटी बोली की अपनी लिपि है और व्याकरण है। दूसरी हम बात इसमें कर सकते हैं भोटी बोली के बारे में, तो भोटी बोली बोली जाती है स्पीति तथा चंद्रा और भागा घाटी में ये भोटी बोली बोली जाती है। क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि किस ज़िले में बोली जाती है, तो आपको याद रखना है भोटी बोली लाहौल स्पीति ज़िले में बोली जाती है।
नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, गहरी कौन सी भाषा की उपबोली मानी जाती है? Option A Lahauli, option B Kinnauri, option C Kangri, option D Sirmauri. Correct answer है ऑप्शन ए लाहौली की। तो गह, जो गहरी है या गहरी भी आता है कई बार लिखा हुआ, तो ये हमारी उपभाषा है। कहाँ की उपभाषा, उपबोली है ये? लाहौली भाषा की उपबोली है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देख सकते हैं इसी में जो गहरी है ये किलांग क्षेत्र में बोली जाती है। बेसिकली कहाँ पे बोली जा रही है ये? केलांग क्षेत्र में बोली जा रही है और लाहौली भाषा की एक उपबोली है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट स्क्रीन पर, कहलूरी किस जिले की बोली है? ऑप्शन ए मंडी की, ऑप्शन बी हमीरपुर की, ऑप्शन सी किन्नौर की, ऑप्शन डी बिलासपुर की। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बिलासपुर की। कहलूरी की बात हो रही है तो कहलूरी में बहुत सिंपल सी हमें बात करनी है कि बिलासपुर जिले में कहलूरी बोली बोली जाती है। और दूसरा फैक्ट हमें यहाँ पे पता होना चाहिए, टी ग्राहम बेली ने बिलासपुर की बोलियों को छः टुकड़ों में बांटा गया था, बांटा है। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि किसने बिलासपुर की बोलियों को छः टुकड़ों में बांटा है, तो आंसर रहेगा टी ग्राहम बेली ने, ठीक है। नेक्स्ट हम देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को, टांकरी क्या है? सो बेसिक सा है, तो इसमें देखोगे आप ऑप्शन ए एक बुनाई का तरीका है, ऑप्शन बी है विवाह रीति है, ऑप्शन सी एक सिक्का है, ऑप्शन डी एक प्रकार की लिपि है। Correct answer is option D एक प्रकार की लिपि है। तो टांकरी के बारे में क्या कहना है, तो लिपि है पहाड़ी भाषा की लिपि टांकरी है, जो बनियों द्वारा हिसाब किताब में प्रयोग की जाती थी। इस लिपि में पहाड़ी राज्यों के अभिलेख और प्रमाण लिखे जाते थे। कांगड़ा और चंबा के राजाओं ने टांकरी लिपि का प्रयोग अपने राजकाज के कार्यों में किया। और हवलर ने क्या किया था कि टांकरी लिपि को शारदा लिपि का सुधरा हुआ रूप माना है और वर्तमान में जो पहाड़ी भाषा है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। तो इस लाइन को भी अपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखते हैं question number ten. Question number ten बात करता है हिमाचल प्रदेश की राजभाषा। तो option A Hindi, option B Nepali, option C Santhali Santhali, option D Bodo. Correct answer है ऑप्शन ए हिंदी। हिंदी हिमाचल प्रदेश की राजभाषा है। तो देखते कहानी क्या है, बिल्कुल क्यूट सी कहानी है और सिंपल सी कहानी है। चौदह सितंबर 1949 को क्या होता है, भारतीय संविधान सभा ने प्रस्ताव पारित किया था कि भारत की जो राष्ट्रभाषा है हिंदी होगी, तभी हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, चौदह सितंबर को मनाया जाता है। और इसकी लिपि देवनागरी रहेगी। इस धारा के साथ खुद को जोड़ते हुए हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा 25 जनवरी 1965 को जारी की गई अधिसूचना के अनुसार हिंदी को प्रदेश की राजभाषा घोषित किया गया है।
ठीक है, उसके बाद देखा जाए 1975 में हिमाचल प्रदेश राज्य के सभी सरकारी कामकाज के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली भाषा के रूप में हिंदी को अपनाने हेतु राजभाषा अधिनियम 1975 पारित किया गया था। एंड नेक्स्ट हम इसमें बात कर सकते हैं हिमाचल प्रदेश सरकार की अधिसूचना में 18 नौ 2019 के अंतर्गत संस्कृत भाषा को द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। तो यानी यहाँ से कंक्लूजन क्या निकलता है, यहाँ से कंक्लूजन निकलता है हिंदी और संस्कृत दोनों जो है हिमाचल प्रदेश की राजभाषा है। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल सिंपल रहना है। क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है हिमाचल प्रदेश की आधिकारिक भाषा क्या है, तो इस तरह से आपको ऑप्शन दिए होंगे, तो इसके लिए आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन जो बी है यहाँ का हिंदी, तो हिंदी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो हिंदी जो है आधिकारिक भाषा है, यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज है हिमाचल प्रदेश की। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन 11, पहाड़ी भाषा किस लिपि में लिखी जाती थी? ऑप्शन ए ब्राह्मी लिपि में, ऑप्शन बी खरोष्टी में, option C Gurmukhi, option D Tankri. Option D is the correct answer, Tankri में लिखी जाती थी पहाड़ी भाषा की लिपि। ठीक है, बेसिकली ये आपने यहाँ पे ध्यान रखना है। और दूसरी लाइन ये भी है कि वर्तमान में पहाड़ी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, तो दोनों लाइनों को ध्यान में रख रख के आपने चलना है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख सकते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व, बघाटी बोली किससे संबंधित है या किससे संबंध रखती है? ऑप्शन ए बिलासपुर से, ऑप्शन बी ऊना से, option C Solan, option D Kinnaur. Correct answer है ऑप्शन सी सोलन। बघाटी कई बार बघाट भी लिखा जाता है इसको, तो ये बघाटी बोली जो है सोलन में बहुत ज़्यादा प्रचलित है और ये बघाट रियासत में बोली जाती थी। ठीक है, प्रसिद्ध थी। नेक्स्ट हम देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिलासपुर में बोली जाने वाली बोलियों को किसने छह वर्गों में बांटा? इसके लिए भी हम एक्सप्लेनेशन देख चुके हैं पहले, तो आई होप आप इस क्वेश्चन को आंसर कर पाओगे अभी। ऑप्शन ए है G A Grierson, option B T Graham Bailey, option C Govind Chatak, option D Hardev Bahari. Correct answer है option B, option B T Graham Bailey. तो T Graham Bailey is the correct answer. तो यहाँ पे हम कहानी की बात करें तो ये घूम घूम के कहानी आ रही है, तो इसको ज़रा ध्यान से देखते हैं। तो इसमें बोला जा रहा है बिलासपुर ज़िले में कैलूरी बोली बोली जाती है। टी ग्राहम बेली ने बिलासपुर की बोलियों को छः वर्गों में बांटा है। तो ये आपने ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है कि बिलासपुर की बोलियों को छः वर्गों में किसने बांटा, टी ग्राहम बेली ने। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हिमाचल प्रदेश में बत्तीस विभिन्न बोलियां बोली जाती हैं, एग्री है ना, उनमें से कितनी भारतीय आर्य परिवार की है? ऑप्शन ए की बात करते हैं sixteen, option B twenty one, option C fifteen, option D twenty one. <laughs> दो ऑप्शन यहाँ पे सेम हो गए हैं, कोई डाउट नहीं, ऊपर वाले को ट्वेल्व कर लेते हैं, किसी को भी ट्वेल्व कर लो।
Option D is the correct answer. Twenty one तो इसको ट्वेल्व कर लेते हैं, कोई बात नहीं। तो ट्वेंटी वन इसका करेक्ट आंसर है। देखिए कहानी क्या है। हिमाचल प्रदेश में बत्तीस प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, इनमें से इक्कीस भाषाएं भारतीय आर्य परिवार की है। तो जस्ट आपको इतना पता होना चाहिए, बाकी बढ़ते रहना आगे चलते रहना है, धीरे धीरे रुकना नहीं है। क्वेश्चन फिफ्टीन, बिलासपुर जिले की बोली कौन सी है? ऑप्शन ए बघाटी है, ऑप्शन बी महासुवी है, ऑप्शन सी कांगड़ी है, ऑप्शन डी कहलूरी है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कहलूरी बिलासपुर की बोली है। तो यहाँ पे हम पता कर सकते हैं बिलासपुर जिले में कहलूरी बोली बोली जाती है। टी ग्राहम बेली ने बिलासपुर की बोलियों को छह वर्गों में बांटा था। तो टी ग्राहम बेली जी का नाम बहुत बार आ गया, आई होप आपको ये याद हो गया होगा। टी ग्राहम बेली ने बिलासपुर की बोलियों को छह वर्गों में बांटा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन सिक्सटीन, इसमें पूछा गया का काम्यूर और तांग्यूर बौद्ध मतों से संबंध साहित्य को कारदंग बौद्ध मठ में सुरक्षित रखा गया है, यह किस स्थानीय बोली में लिखे गए हैं? तो बात करते हैं इसकी option A Kambi, option B Bhoti बोली, option C Dami, option D Manched. Correct answer है ऑप्शन बी भोटी में इसको बोला गया है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन सेवनटीन, हिमाचल प्रदेश की कौन सी भाषा प्राचीन काल में टांकरी लिपि में लिखी जाती थी? ऑप्शन ए बात करता है चंबियाली, ऑप्शन बी बात करता है Hindi, option C Kahluri, option D Baghati. Correct answer है ऑप्शन ए चंबियाली। ठीक है, इसमें बात की जाए तो चंबा जिले में चंबियाली बोली बोली जाती है, है ना, बिल्कुल सिंपल सी बात है। बाकी अदर बोलियां भी है, जैसे स्थानीय बोलियों में भटियात में भटियाती, चुरा तहसील में चुराही बोली बोली जाती है, पांगी में बात करोगे तो पंगवाली बोली बोली जाती है, और भरमौर की आप बात करोगे पर्टिकुलरली तो भरमौर में भरमौरी बोली बोली जाती है। ठीक है ना, तो नेक्स्ट हम देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की बोली जाने वाली भाषा को राहुल सांकृत्यायन ने हम हमस्कदा, एक्चुअली ये हमस्कदा है या हमकदा भी कई बार लिख देते हैं, तो हमकदा या हमस्कदा के रूप में वर्णित किया है। ऑप्शन ए बात करता है Lahaul, option B Kinnaur, option C Chamba, option D Shimla. Correct answer है ऑप्शन बी किन्नौर। किन्नौर को जो किन्नौरी भाषा है किन्नौर की, उसको बोला जाता है हमस्कदा। तो कहानी देखते हैं कि किन्नौरी बोली जिसे हम हमस्कद कहते हैं, किन्नौर के पचहत्तर प्रतिशत लोग इसे बोलते हैं। और यहाँ पर किन्नौर में कुछ उपबोलियाँ हैं, जैसे संगनूर बोली है, ये पू तहसील के संगनूर में बोली जाती है। और उसके बाद जंगियम है, ये मा, मारंग के जांगी, लिपा और असरंग की बोली है। फिर उसके बाद शुमको है, शुमको बोली जाती है पू के कानम में, लवराग में, शाइसो की बोली है। इन तीन जगहों की ये बोली है। तो आपने जस्ट इनको ध्यान में रख के चलना है, बाकी बढ़ते रहना है, सीखते रहना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति के द्वारा मंछद तथा चिनाली ये दोनों प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं?
Option A Kinnaur, option B Khampa, option C Swangla, option D Pangwal. Correct answer है ऑप्शन सी स्वांगला। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इसको कह सकते हैं। तो बिल्कुल सी बेसिक सी बात कही गई कि लाहौल स्पीति में निवास करने वाली स्वांगला एक जनजाति का नाम है। इसके द्वारा मनछद तथा चिनाली भाषाएं बोली जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देख सकते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नहीं है, नाइनटीन क्वेश्चन टोटल थे। तो अब यहाँ पे मैंने कवर किया है कि कुछ बोलियाँ जो बचती थी जो क्वेश्चन में कवर नहीं हो पाई तो उनको हम यहाँ पे रीड कर लेते हैं एक बार क्या है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुल्लू को कवर किया है, ठीक है, अपना प्यारा कुल्लू। तो कुल्लू जिले को प्रमुख बोली कुल्लवी है। तो कुल्लू की बात करें तो प्रमुख बोली है कुल्लवी और इनको तीन उपबोलियाँ इनकी इसकी इसकी हो गया यहाँ पे इसकी तीन उपबोलियाँ हैं, जैसे सिराजी, सेंजी और कुलवी, ये तीन उपबोलियाँ कुल्लू जिले की हैं। और बात करें यहाँ पे मलाना गांव की, तो मलाना गांव की बोली मलानी है जो किन्नौर वर्ग का हिस्सा है। तो ध्यान में रखना, मलाना गांव की बोली मलानी है जो किन्नौर वर्ग का हिस्सा है। नेक्स्ट हम देख सकते हैं मंडी। मंडी जिले की बोली है मंडियाली, है ना। तो साथ में इसमें सुंदरनगर और सुकेत का थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो आप। सुंदरनगर और सुकेत में सुकेती बोली जाती है और इसके अलावा सरकाघाट में सरका सरघाटी बोली जाती है और बलघाटी में बाढ़ बाढ़ बोली बालड़ी, एक्चुअली ये बालड़ी है, ये बालड़ी बोली उपबोली बोली जाती है, ठीक है। तो बाकी कांगड़ा, ऊना एवं हमीरपुर इन तीनों में, दोनों नहीं हो गया, इन तीनों में, इन तीनों जिलों में कांगड़ी बोली प्रचलित है। तो इतना सा आपको ध्यान रखना था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, मज़ा आया हो, तो सीखते रहो, बढ़ते रहो Hpgk के साथ। इसके लिए आपको सिंपल काम करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, डेली वीडियोस देखनी होगी जब भी अपलोड होती हैं। ज़्यादा डिस्टर्ब भी नहीं करता हूँ मैं, डेली अपलोड नहीं कर पाता हूँ, तो या तो हफ्ते में एक दो वीडियो आती हैं, कभी लेट भी हो जाता हूँ ज़्यादा, तो इसलिए आपने नोटिफिकेशन ऑन रखनी है ताकि आपको पता चले कि कब जैसे वीडियो आई है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए एंड आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।